आज हम लोग करेंगे Thinkific का detailed review Hi guys, मेरा नाम है Kripesh Adwani यहाँ पर मैं digital tools और services से related videos बनाता रहता हूँ आज हम लोग बात करने वाले हैं Thinkific के बारे में Thinkific एक online course platform है Now जबी भी आपको अपने courses sell करने रहते हैं तो हमारे पस दो option रहते हैं यहाँ तो हम लोग अपनी website को scratch से बना लें यह WordPress जैसी service का use कर लें उसमें LMS का use कर लें यहाँ फिर एक कोई online course platform का use कर लें जैसे कि Thinkific हो गया, Teachable हो गया, Kajabi हो गया तो आज हम लोग बात करने वाले ऐसी एक platform के बारे में जो की है Thinkific Thinkific को मैं काफी time से use कर रहा हूँ मेरे जो खुद के courses है वो भी Thinkific के उपर ही है तो आज हम लोग Thinkific की details में देखींगे कौन सा plan आपको लेना चाहिए, free में क्या मिलता है, paid में क्या मिलता है और future में हम लोग teachable पे भी video बनाएंगे और teachable से इसका comparison भी करेंगे तो बिना किसी delay के हम लोग start करते हैं, Thinkific के pricing plans के बारे में बात करें तो यह आपको free, basic, pro, growth और premier इनका top tier वाला plan है free में यहाँ पर आपको एक course मिलता है और काफी सारे यहाँ पे features मिल जाते है then आता है इनका basic plan जो मेरे पास है, जो मैं अभी use कर रहा हूँ जिसके ओपर मैं आपको demo दूँगा, वो basic plan है then यहाँ पर इनका pro plan है, जिसमें लोग कुछ additional features भी दे देते हैं वो भी मैं आपको बीच-बीच में बताते वह चलूँगा कि pro में आपको यह सारे 99 का ही मिलेगा, अगर आपके 100 students के ऊपर जाते हैं then आपको एक-एक student ले extra देना पड़ेगा अगर आपके 200 students हो जाते हैं, तो यहाँ पर आपको extra $10 देने पड़ेंगे basically आपको एक student ले around 10 cents देने पड़ेंगे तो यहाँ पर मैं आपको सारी चीज़े करने के कोशिश करूँगा वीडियो को आखरी तक देखिएगा और कौनसा प्लान अच्छा है, कौनसा आपको लेना चाहिए वो भी मैं आपको बताऊंगा चुरबात करते हैं इसकी user interface से जैसे ही आप लोग-इन करेंगे इस तरहिके का आपको admin panel यह आपको देखने को मिलेगा manage learning content यहाँ पर आप लोग courses को manage कर सकते हैं यह page designer है यहाँ पर आप लोग users को marketing के लिए है integration के लिए है, coupons वगरी create करने के लिए then advanced reporting यह भी बीटा में है तो इसमें में जादा नहीं जाओंगा प्लस यह growth वाले plan के लिए तो इसमें अभी हम लोग जादा नहीं जाएंगे support your students में आप लोग users को आड़ कर सकते हो उनको affiliate की तरह आड़ कर सकते हो notifications कहां कहां से बेजने यह सारी चीजों पर हम लोग one by one touch करेंगे शुरुबात करते हैं सबसे पहले courses से courses में यहाँ पर आप लोग जैसे ही जाएंगे manage learning content के अंदर courses के अंदर यहाँ पर मैं demo course खोल देता हूं सबसे जो important चीज होती है वह होते है lessons हम लोग किस तरह के यहाँ पर lessons create कर सकते हैं जो यहाँ पर आप लोग course सिखाना चाहते हैं उसके relevant यहाँ पर lessons है कि नहीं है तो पहले तो यहाँ पर रहते हैं chapters chapters के अंदर आते हैं यहाँ पर lessons तो जैसे यह chapter है यह इसके अंदर मैंने हर तरह का यहाँ पर lesson डाल के रखा है और यहां पर PDF, survey, audio, यह सब यहां पर इन्होंने options दिये हैं वीडियो लेसंस पर जैसे हैं यहां पर हम लोग आते हैं यहां पर आप लोग अपना वीडियो अपलोड कर सकते हो और नीचे उसका टेक्स डाल सकते हो दिन हमारे पास यहां को प्रिव्यो को प्रिव्यु किया जा सकता हुआ इन减सों बिना कॉर्स खरीएब तर नीचे लोग आप धायो के छोंते ह derivिएहां प्रब्लेद मनें आपकि चल्च पर दाल सकते इंस पर को कर सकते हैं की नहीं है और मुझे वीडियो डालना है वो भी यहां पर option अवेलेबल है इमेज डाल सकते हो यूट्यूब का वीडियो इंबेड कर सकते हो उसके अंदर आप लोग ऑडियो भी डाल सकते हो जैसे मैंने soundcloud URL से यहां पर audio डाल दिये और अगर उसके अंदर कुछ attachment है कि आप ल अब यहां पर एक चीज जो मैंने देखी कि यहां पर आप लोग कोडिंग नहीं डाल सकते हो कोडिंग का जो भी आप लोग डालोगे उसको यहां पर auto format नहीं किया जाएगा उसमें आपे color coding नहीं आईगी तो coding ले यह ज्यादा अच्छा नहीं है एक चीज जो मुझे इसमे क्विज लेसं क्विज लेसं में हम लोग यहां पर questions अट कर सकते हैं different different quiz में जैसे एक correct answer है तो कौन सा answer यहां पर मेरा question आ गया तो यहां पर मैंने यहां पर answers दे लिए choice, choice, choice और इसमें से कौन सा correct answer है एक चीज जो मुझे यहां पर अच्छे लगी वो हमें यहां पर explanation भी देता है कि यह वाला answer correct क्यों है यह अगर गलत है तो वो क्यों है इसके बाद हमारे पास option आता है multimedia lessons का अगर हमें i-frame अगर आट करने तो यहां पर multimedia lessons कितना हम लोग वो कर knowledge है यहां फिर वो क्या expect कर रहे है मेरे course से यहां फिर उनका जो अभी का level है वो क्या है क्या वो future में expect कर रहे हैं उनके सीखने के बाद उनकी opinions क्या है कुछ feedback वगरे लेने service का use यहां पर किया जा सकता है अच्छी बात है कि यहां पर मुझे किसी और service का use नहीं करना है अगर यहां पर देखने को मिल जाएंगे फिर हमारे पास और पेपे PDF लेसंश अगर आपको यहां पकर PDF अपलोड करनी है तो फिर हम लोग यहां पर PDF को मैंने अपलोड कर जगा जैसी मैं पर preview करूंगा इसको आपको यहां पर देख पाईगे प्रिवीव करको मैं आपको यहां प पर देनी है तो वह भी यहाँ पर आप लोग डाल सकते हो यह PDF फॉर्माट में आपकी प्रेजेंटेशन अप्लोड होगी अब इसमें एक बात मुझे जो अच्छी लगी वह यह लगी कि यहाँ पर आप लोग आप लोग पर रिकॉर्ड कर सकते हैं जैसे यह प्रेजेंटेशन करना है वह मैं कर दोगा अब हम लोग ने बात करे कि किस तरीके से आप लोग इसको मानेज कर सकते हैं अड्मिंटर्फेस का रहता है अब इसका स्टूडेंट इंटरफेस का सारत है कैसा दिखेगा सामने वाले स्टूडेंट को उसके लिए भी मैंने आपर काफी अच्छी इस तरीके से आपके लिए सेटैप कर दिया आपको मिरे दीए अधे लिंक पर जाना है और यहांपर मैने अपना पूर्स होँआ है पर ट॥्रन को क्रियेट कर देगा इन सर्थे लेशन के साथ यहां पर मैंने chapter डाला था जो भी chapter रहेगा वो इस तरीके से दिखेगा और जो इसके अंदर के lessons है वो इस तरीके से दिखेंगे तो जो पहला lesson है वो वीडियो इस तरीके से यहां पर speed देख सकते हैं हम लोग speed quality और audio and captions दालें तो वह भी आ जाते हैं जो नीचे का text लिखा यहां पर discussions यहां पर हमारे आ जाते हैं आपर demo discussion this is a demo discussion अब यहां पर discussion मैंने create कर दिया अगर हैं आपर कोई और चाहें तो यहां पर जाकर अंसर कर सकता है जो author है वो कर सकता है तो discussions भी आपर हम लोग कर सकते हैं basically community form हो जाती है discussions करने से फिर यहां पर text lesson है कुछ text lesson में हम लोग यहां पर जो मैंने डाले थे वह तरीके से आपको दिखेगा अगरी नहीं पर coding format नहीं होता है आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा आप खुद भी जाके यहां पर test out कर सकते हैं तो VPN cloud storage confirm कर देता हूं तो यह मुझे बताएगा कि नहीं यहां answer आपका correct ही है और यहां पर मुझे explanation भी दे देता है जो मैंने डाल के रखा है जो मैंने डाल के रखा है यहां पर सर्वे लेसंस है हमारे पास अगर हमें सर्वे कंड़क करना है इस तरीके से आपको दिखेंगे यहां पर लोड हो जाएगी पीडिएफ में लिमिट है अराउंड 25 MB यहां पर maximum file आप लोड कर सकते हो यहां पर मैंने पीडिएफ अपलोड करके रखिए Gary V की audio lessons अगर आपने audio अपलोड करें वह इस तरीके सा जाएगे डाउनलोड एबल और फिर यह रहा हमारा प्रेजेंटेशन आप लोग खुद भी जागे चेकाउट कर सकते हैं यह जो है यहां पर मैंने audio audio रिकाड करी करी सी तो अडियो आथी है यहां नीचे निचाहन हो दो प्ले कर सकता हूँ यह पेसा ने संघल पर शॉर्ट कर सकते हो काफी जाते हैं तो यहां पर बेसिक सेटिंग कि आपके पर क straight up पर जाते हैं तो क्या है अगर आपको कॉर्स कोशेड़्ूल करना हैं मॉलन मुझाव इसका कोर्स है तो मैं चाहता है कि हर वीडियो एक एक दिन बाद आए तो यहाँ पर मैं ड्रिप कर सकता हूँ कि जो मेरा पहला लेसन है वीडियो यह इन्रोल्मेंट के कितने दिन बाद आएगा जो क्विज लेसन है यह कितने दिन बाद आएगा एक दिन बाद आएगा टेक्स लेसन है यह कितने दिन बाद दो दिन बाद आएगा तो यह चीज में आपर ड्रिप कर सकता हूं कि कब कब मुझे चाहिए बहुत थारे ऐसे कोर्स होते हैं कि आप नहीं चाहते कि एक साथ वो देखे क्योंकि कुछ वहाँ पर वो मिस आउट कर सकता है अगर मैं आपर कोई चालेंज कर रहा हूं अगर आप कर सकता हूं वन टाइम पेमेंट कर सकता हूं सब्सक्रिप्शन के भी ऑप्शन से और मेरे पास आप मन्थली पेमेंट ऑप्शन भी है अगर मैं EMI टाइप उनको देना चाहता हूं तो मैं आपर मन्थली पेमेंट ऑप्शन का भी यूज कर सकता हूं फिर आफ्टर पर पर तो प्रो का फीचर है, इसके लोग जाहेंगे, पबलेश, यहां पर आपको बेसिकली सेटिंग कर सकते हैं, इसके बाद जो इसमें एक और चीज रहेगी, वो रहेगी वीडियो लाइबरी, यह आपको मैंनेज लर्निंग कॉंटेंट में मिल जाएगी, वीडियो लाइबरी ब इसके अंदर भी मैं इन वीडियो का यहां पर यूज कर सकता हूं, उसके बाद यहां पर मुझे वीडियो आनलेटिक्स मिल जाते हैं, जैसी मैं अगर इस पर क्लिक करता हूं, तो मुझे इस वीडियो की डिटेल मिल जाती है, मैं यहां पर थमनेल सेट कर सकता हूं, तो इसने मुझे यहाँ पर मैं इसको चूस करता हूं तो इसने मुझे यहाँ पर एक स्ट्रक्चर दे दिया है कि किस तरीके से मेरा कोर्स होना चाहिए मेरे लिए परस्नली यह ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है अब दो बात करते हैं लांडिंग पेरस्ट बिल्डर के जैसे आकर दिजाइन साइट पर आपेश्ट बिल्डर यहां पर आपर लोग अर्नलार शेंच सक्षिंॉर्व धर इवा ऐसके नचे कुछ di स्वख दालना चाहूं तो यह आपर मैं ऑन छिकित करों इसने का डालना है for example let's say मुझे call to action डालना है call to action का यह आगया यहां पर मैं इसमें इमेज डाल सकता हूँ यह पीछे का background डाल सकता हूँ देन में एक और section डालना है countdown timer डालना है कि मैं यहां पर डिस्काउंट रन कर रहा हूँ जो कि सिर्फ चलेगा अगले 24 गंटे के लिए तो वो में डाल सकता हूँ एंड मैं इसको यहां पर उपर कर सकता हूँ मुझे थोड़ा उपर सीगे सबसे उपर सीगे countdown timer कि अभी सिर्फ एक गंटे एक दिन क्लिए वाली सेल रहेगे आप यहां पर जाके देख सकते हो call to action में परचेजना फिर यहां पर मैं add section पर गया और यहां पर अगर मुझे कुछ यहां पर अपनी email से करना है कि coming soon है तो मैं यहां पर lead capture कर सकता हूँ तो यह हम लोग यहां पर home page एडिट कर सकते हैं इसी तरीके से अगर हमें independent यहां पर course pages edit करने हो जोसे मेरा hosting और वाला course है तो इस पर मैं चला जाता हूँ तो अगर मुझे यहां पर course page edit करना हो तो वह कैसा रहेगा वह इस तरीके से रहेगा यहां पर मैंने एक banner डालके रखा है उपर और यहां पर हम लोग ने एक हीरे image picture in picture यह सारी यहां पर मैंने एक video भी डालके रखा है वह चीज़ यह आप लोग कर सकते हैं दिन नीचे curriculum आ गया इस तरीके से दिखे का logo को और video और video यह रहा इसके पीछे में background भी डाल सकता हूं अगर मुझे और यहां पर अपने courses को add करना है तो यहां पर आप लोग सारे pages को edit कर सकते हो अपने हिसाब से जो इसमें एक और important page है वह payment का payment के लिए यहां पर आप लोग नीचे add कर सकते हो अब यहां पर एक अच्छी बात है कि यह लोग यहां पर एक नया feature भी टेस्स कर रहे हैं जिसमें स्क्रीम लाइन हो जाएगा जैसे इस तरीके का payment रहेगा उपन नाम डालो नीचे credit card डालो यहां फिर पेपर डालो and then complete order so landing page builder इनका पहले इतना अच्छा नहीं था लेकिन अभी आपर improvements हो गए है and in my opinion अगर आप लोग एक beginner हो अगर आप लोग इनका जो page builder है उसको use कर सकते हो जादा problem नहीं आईगे आपको features भी आपर मिल जाएंगे फिर यहां पर market and sales पे आते तो यहां पर आप लोग coupons create कर सकते हो coupons पे मैं जाता हूं तो मेरे plan में मैं एक particular coupon create कर सकता हूं मैं यहां पर unique coupons नहीं create कर सकता हूं कि मुझे मालबो 500 coupon code चीहें जो कि unique रहे one time रहे तो मैं उसको यहां पर automatically नहीं create कर सकता हूं मेरे basic वाले plan पे मैं यहां पर एक coupon code create कर सकता हूं यहां पर मैं बता सकता हूं कि उस पर कितना percentage off रहेगा concept products पर रहेगा और कब तक यह coupon expiry रहेगा और कितने यहां पर इसकी quantity रहेगी जैसे मैंने यहां पर एक coupon create करके रहाए kpdemo quantity है remaining है और यह कब expire होने वाला है integrations की बात करों तो यहां पर आपको Google Analytics मिल जाता है जो कि इस case में ज्यादा helpful नहीं रहेगा सिफ यहां पर आपको page views ही मिल पाएंगी Google Analytics के अंदर दिन हमार पास mix panel है जो कि actual में helpful रहेगा आप लोग इसका यूज कर सकते हो आप लोग यहां पर flows देख सकते हो insights वगड़े देख सकते यूजर profiles फनल्स वगड़े इन सब में आपको ज्यादा help करेगा यहां पर आपको advanced analytics मिल जाएंगी अगर आप लोग यहां पर mix panel का implementation है अगर आप खुब सारे analytics service को एक साथ data भीजना चाहते हो तो फिर इसका यूज कर सकते हो देन हमें यहां पर एफिलेट को option भी मिल जाता है basically आप अपने students को यहां पर as an affiliate करा सकते हो अपने courses के लिए मतलब उनको commission मिलेगी और यह सारा इनका inbuilt feature यह automatically calculate कर लेगा track कर लेग इनके basic वाले plan में Zapier के यहां पर trigger मिल जाएंगे action नहीं मिलेंगे दोनों में का difference होता है वो में आपको समझाता हूँ Zapier basically अगर आपको यहां पर automate करना है उसके लिए use होता है मानलो जैसे ही यहां पर कोई sign up करे मेरे think effect पर उसका जो email idea वो automatically जो मेरा email provider है जो जिसके साथ मैं emails वकरे भेजता हूँ मानलो send box है मेरे case में तो जैसे ही कोई मेरे course में आपे enroll करेगा Zapier के थूँ मैं automatically वो चीज़ अपने email marketing platform पर डाल दूँगा तो यह चीज़ मेरे basic वाले plan पे include है मतलब trigger क्या रहेगा trigger रहेगा think effect पर जो भी action हो रहा है किसीने course पे enroll किया किसीने कोई comment कि तब मैं यहाँ पे Zapier के through वो data ले सकता हूँ अब अगर action की बात करूँ तो मानलो मेरा Shopify पे product है तो मैं यह चाहता हूँ कि जैसे Shopify पे वो product को कोई purchase करे उसको यहाँ पे think effect का मेरा यह वाला course automatically enroll हो जाए free में वाला course इसको मिल जाए तो यहाँ पे जो मेरा trigger रहेगा वो इसने को मिल जाते हैं लेकिन वो pro plus growth plan में ही safe available हैं मेरे सबसे यहाँ पे Zapier integration अच्छा है trigger वी आपको मिल जाते हैं basic plan पे अगर action यहाँ पे लोग pro plan में दे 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 तो वो जादा बेटर रहता दर इनके payment integrations की बात करूं तो मेरे लिए यह सबसे बड़ा reason था think effect लेने का यहा जो की आउटसाइड ओफ इंडिया इशू करेगा है मतलब international cards वगरे के लिए stripe की वज़े से मेरे जो इंडिया के debit cards है उनको भी मैं accept कर सकता हूं और users भी ज्यादा trust करते हैं कि यहाँ पे stripe का payment gateway यूज हुआ है ना इसका plus भी है minus भी है plus यह कि आपके transaction charges ज्यादा नहीं करते माइनस यह कि आपको जो भी processing करने पड़ेगी वो रहेगी आपके stripe से मतलब अगर को refund करना है तो फिर आपको इस पर stripe पर login करना पड़ेगा फिर refund करना पड़ेगा तो जो भी आपकी payment की processing रहेगी वो सारी stripes से होगी वो सारी यहाँ think-e-fix से नहीं होगी हाला कि वो भी काफ विजुली email कर सकते हो bulk email का यहाँ पर option नहीं दिया गया है हाला कि यहाँ पर आप फिर भी bulk email कर सकते हो zapier का यूज कर लो zapier से emails को ले लो अपने email marketing platform पर वहां से सबको emails भेज दो फिर यहाँ पर खुम सारे notifications भी आ जाते है welcome message weekly discussion का अगर किसी ने reply किया रिसीट्स वगर यह स अगर आपको email receive करने वो भी answer आप लोग turn off यहाँ फिर on कर सकते हो इसके बाद यहाँ पर हम लोग custom URL भी add कर सकते है means courses.kripashadvani.com वो भी यहाँ पर मैं add कर सकता हूं basic plan पर और Thinkific की branding अगर मुझे remove करने है तो pro plan प्रस growth package पर मुझे जाना पड़ेगा in fact मुझे personally कोई problem भी नह क्योंकि यहाँ से users को जो students से उनको पता चलता है कि यह एक अच्छा platform है Thinkific एक कापी बड़ा brand name है online course के लिए तो यह एक अच्छा platform है जो इनका interface है वो भी अच्छा है प्लस जो teacher है वो भी इतना spend कर रहा है अपने course को host करने के लिए तो फिर chances है कि उसका course अच्छा होगा ऐ इसा नहीं है कि insta mojo पर 5000 रूपे लेकर गए यहाँ पर तीन PDF फाइल और 5 MP4 फाइल पकड़ाई जा रही है customer support की बात करनो तो आपको live chat support नहीं मिलेगा email कि थरू मिलेगा Monday to Friday Saturday Sunday नहीं है इनकी website के according मुझे परसनल यहाँ पर Saturday Sunday को भी replies आये थे जो मुझे यहाँ पर average time लगा इसा नहीं था कि वो मुझे हमेशा किसी दूसरा article पर गाइट कर रहे हूं कि यह वाला जाके पढ़ लो इनके जो replies थे they were actually good थोड़ा time लिया but they were good और जो इनका knowledge base है वो भी कापी अच्छा है नहीं से आपको बहुत बार तो आपके जो सवालों के जवाब है वो इनके knowledge base में मिल जाएंगे ना इससे पहले आपर मैं आपको best plan बताओं मैं आपर आपको एक disclaimer देना चाहता हूं कि मुझे थिंक्यपिक ने इस वीडियो के लिए sponsor नहीं किया है जो भी आपर मैं बोल रहा हूं हो मेरी फुत की personal opinion है हाला कि अगर आप लोग मेरे नीचे दे गए लिंक से purchase करोगे तो मुझे थोड़ी commission मिलेगी बिना कुछ आपके extra cost पेके वे in fact नहीं पर आपको better discounts better rates से मिलेंगे तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो आप लोग मुझे support कर सकते हैं मेरे नीचे दिये गए link से लेकर के thank you अब हम लोग बात करते हैं कि आपको कौन स प्लान यहां पर लेना चाहिए तो वापस से जाते हैं लोग इसके pricing वाले page पे free वाला जो है यहां पर आपको सिर्फ एक ही course create कर सकते हैं तो अगर आप लोग इनका free वाला plan है वो बहुत अच्छा है पहले यहां पर तीन courses create कर सकते थे इन्होंने recently इसको limit करके सिर्फ एक ही करोगे तो आपको $39 का मिलेगा तो आपको नीचे 30-day trial के link मिल जाएंगे basic pro और pro plus growth plan के लिए आप लोग कोई भी try कर सकते हो मेरे साब से आप लोग को यहां पर try करना चाहिए basic plan it will be sufficient for most of the people out there अगर आपको इससे ओपर के requirement रहेगी तो फिर आप लोग को automatically समझ जाओगे basic plan का यूज करते हुए अब अगर मैं इसके training program की बात करों तो मैं personally उन tools का उन services का जो मैं personally use कर रहा हूँ जिसके मुझे लगती है कि requirement रहेगी कि किसी को सीखने की मैं उसका training program launch कर देता हूँ जैसे मैंने cloudways का किया था hosting गर का किया था उन लोगों के लिए जो लोग मेरे link से purchase करत हैं अगर जाधा लोगों की demand आई तो मैं इसका training program ले आऊँगा जहाँगा जहाँबर मैं आपको free में सिखाऊँगा कि Thinkific पे कैसे काम करना है कैसे courses को upload करना है कैसे page builders का use करना है सारे features को कैसे use करना है इनके basic वाले plan पे वो सब मैं आपको Hindi language में explain कर दूँगा so do let me know कि आप अगर मैं इसके कुछ pros की बात करूं तो जो इसकी pricing है वो काफी अच्छी लगी है मुझे यहां पर transactional fees नहीं है इनका basic plan बहुत अच्छा है payment options में यहां पर आपको stripe option मिल जाता है जो lesson के options है वो काफी अच्छे दिये गए हैं बहुत सारे हम लोग यहां पर lessons को create कर सकते है video playback जो फीचर है वो अच्छा है speed जो हमें मिलती है वो अच्छी है all over the globe यहां पर आपको अच्छी speed देखने को मिलेगी JPA trigger आपको मिल जाता है basic plan पर और जो analytics के feature दियेगा है mix panel अगर वो बी काफी अच्छा है अब अगर आपर मैं से कुछ cons की बात करूं तो है आपर मुझे coding snipp आप करने को option नहीं मिला है live chat support नहीं देखने को मिलता और support कभी कबले आपे थोड़ा slow हो जाता है और जो इनकी pricing है pro plus growth plan के लिए वो बी काफी higher side पे जा सकती है अगर आपके students जाधा हो तो मेरे साब से thinkific is really good for free and for the basic plan अगर आप तो start कर रहे हो तो thinkific is going to be a good option, charges भी कम लेते हैं हाला कि आप वो starting में ऐसा लगा कि यह ज़्यादा charge कर रहे हैं अगर आपको यह अच्छे price point पे आपको अच्छे service दे रहे हैं खास करके जो इनका basic plan है landing pages भी इनके पहले से ज़्यादा improve हो चुके हैं, coding के लिए यह इतना अच्छा platform नहीं है, अगर आपको यहाँ पर coding सिखानी है तो coding snippets का यहाँ पर option नहीं है So yes, Thinkific is a good option, मैं खुद भी personally आपर Thinkific ही use कर रहा हूँ, आप लोग भी चाहें तो try कर सकते हैं, नीचे आपको link मिल जाएगा और future में मैं Teachable के ओपर भी video बना दूगा और दोनों को compare करके भी video बना दूगा So that's all for this one, अगर आपको यह video अच्छा लगा है तो इसको thumbs up दे जीजेगा, मेरे link से purchase कर सकते हैं, मुझे support करने के लिए कुछ coupon codes आएगे तो मैं add कर दूगा And I will see you guys in the next room, goodbye